बुधवार को फिरोजपुर में पीएम की रैली रद्द हुई और फिर रोड पर उनका काफिला रोकना पड़ा। सुरक्षा में बड़ी चूक थी, जिसके बाद ये पूरा मुद्दा अब गर्मा चुका है। पंजाब कांग्रेस निशाने पर है। गुरुवार की बात करें तो पूरे दिन इस मुद्दे पर क्या कुछ माहौल रहा, हम आपको वो दिखाएंगे। जी हां, सात बड़ी तस्वीरों के जरिए पूरे दिन का घटनाक्रम फिलहाल आपके सामने है। सबसे पहले आज की बड़ी तस्वीर यही थी कि पीएम ने आज राष्ट्रपति से मुलाकात की। साथ ही ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट के दर तक पहुंच चुका है। गुरुवार को इस पर सुनवाई हुई होगी और इसके अलावा पंजाब बीजेपी ने भी राज्यपाल से इस पूरे मामले को लेकर मुलाकात की है और पंजाब के गृह मंत्री और डीजीपी के इस्तीफे की मांग भी की। साथ ही बीजेपी के केंद्रीय स्तर से लेकर तमाम राज्यों के बीजेपी दिग्गज इस समय कांग्रेस पर हावी हैं। कांग्रेस के आलाकमान से लेकर पंजाब कांग्रेस निशाने पर है। साथ ही पंजाब कांग्रेस के खिलाफ प्रदर्शन का दौर अब तेज हो गया। देश के अलग-अलग हिस्सों में मशाल जुलूस निकाला गया। साथ ही इसी मामले को लेकर सोनीपत में भी व्यापारियों का गुस्सा फूटा। उत्तराखंड बीजेपी ने भी इस मसले पर एक वीडियो जारी किया और इसे कांग्रेस की साजिश का पर्दाफाश के नाम से इसे लाया गया है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से आज पूरे दिन का माहौल रहा, जहां एक और बीजेपी के नेता कार्यकर्ता कांग्रेस को घेरते नजर आए। राष्ट्रपति से पीएम narendra modi ने मुलाकात की और साथ ही सुप्रीम सुनवाई भी अब इस मामले पर होगी। राज्यपाल से भी मांग की गई है। इन तमाम हालातों को देखते हुए वहीं दूसरी ओर अब लगातार बयानों का सिलसिला जारी हो चुका है। बयानों का सिलसिला कल से ही चल रहा है और इन बयानों में कांग्रेस घिरती नजर आ रही है। प्रदर्शन का दौर भी आज देखने को मिला। मशाल जुलूस निकाला गया पूरे देश में। व्यापारियों की ओर से भी प्रदर्शन किया गया। व्यापारी भी इस पूरे मसले पर फिलहाल एकजुट नजर आए। वहीं दूसरी ओर एक वीडियो भी सामने आया जिसमें साजिश का पर्दाफाश के नाम से इसे सोशल मीडिया पर अपलोड किया गया।